अब नाम है विवेग भारत वाज आप देख रहे हैं हमारा चैनल टेक्नलोजी विवेग जहां मैं हरोज मोबाल और कम्पीटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए काफी सारी वीडियो से लेकर आता रहता हूं अगर आप हमारे चैनल पर नए है और आपने हमारे को सबस्क्रेब कर सकते हैं सबस्क्रेब करते वक्itative को बेयल आइकन коे कीजेगा ताकि हमारे पर लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन जल से जल मैंग सके हैं आई यो दोस्तों आज जो वीडियो लेकर आए हैं वह है आई एफमस पोर्टल सीरीज से ही जुड़ा हुआ है आप देख पा रहे होंगे यह हमारे डैश्वोट पर जो जितने भी यह आई एफमस से संबंद से समस्तित काफी सारी वैरी हमारे पास आ रही है हमसे पूछा जा रहा है कि इसकी पर वीडियो आपने नहीं बनाया है कि किस तरीके से हम डिटेल्स को भर सकेसिं इसलिए हम ने ये ते किया कि ये वीडियो है ईड़ बनाया जाए हैini लौगिन कर का हम आपको बताइगे कि आप नुप्री डिटेयào में किस तरीके से काम करेंगे और रिटेइल इडिल्स का option open कब होता है और error क्यों आ रहा है यह संब्धित चीजे आज हम आपको बताने जा रहे हैं इस वीडियो में अन तक आप बने रहे हैं और main चीज जो है दोस्तों क्योंकि जो ऊपर के तीन options हैं मैं जो आपको आज दिखाऊंगा जब हम यहां जाते हैं employee self-services hierarchy पर यहां क्लि तीनों को पूरी तरीके से फिल कर देंगे मैं एक बार और बता रहा हूं जब आप इस तीनों को पूरी तरीके से फिल करके सेव करके समिट कर देंगे तो एक यूनिक ID नंबर जनरेट हो रहा है आपका और जब यह तीनों यहां से successfully submit हो जाएंगी तो जो है आपके यह forward हो जाता है एक दूसरे लेवल पर next level पर वहां से जब इसको approve मिलता है तो आपकी family डिटेल जो है दोस्तों वहां पर जो लिखा आता है option मैं यहां क्लिक करके आपको बता देता हूं आप जब यहां जाएंगे approve request में तो देखी यहां request status active लिखा रहा है अगर यहां किसी का pending लि है अब आपको चलना है नॉमिनी डीटेल्स पर नॉमिनी डीटेल्स पर दोस्तों यह जो साथा option आपको दिये हैं नॉमिनी किस तरीकी का नॉमिया बनाना चाहते हैं एक दो चार पांच है साथ इसमें जो है दोस्तों जो भी आप स्लैक करेंगे lifetime area group insurance scheme हम देख लीजिए हम family पर क्लिक करते हैं अब जब आप यहां समिट करेंगे दोस्तों तो आपकी family members की details का data यहां पर आ जाएगा और आपको वहां करना क्या है देखिए नॉमिनी डाइप family आप यहां से नाम स्लैक करेंगे जितने family member आपके होंगे वह यहां नाम आ जाएंगे आप जो है यहां प आप लिखा रहा है bank details of the family member to be nominated is not present please add bank details from family details to enter family details go to यह दोस्तों आपको कह रहा है कि जो हमने नाम select किया है उनका bank account वहां पर हमने नहीं डाला था अगर वहां से bank account होता तो यह जो है यहां पर bank account को fetch कर लेता दोस्तों और इसके बाद जैसे ही वह उसको fetch कर लेता तो आप यह any bank details यह देखी यह automatically यहां पर जो है fill हो जाएगी क्योंकि अभी यह जो है यहां पर disable दिखाई दे रही है invalid nomination में भी दोस्तों आप यह बढ़ सकते हैं और जैसे ही आप यह पूरा काम कर देंगे इसके बाद आपको valid document भी देना है nominee का उसको यहां पर add करना है add करते जाना है दोस्तों यह पहली बार आप जब पूरा document यहां add कर देंगे इसके बाद आप next फिर से जाएंगे फिर से जाने के बाद जो है दोस्तों आप वहां पर जो है second option select करेंगे अब आप nominee को क्या देना चाहते हैं जैसे हमने first time यहां pension का किया हुआ है उस तरीके से आप gpf dpf जो भ भी देना चाहेंगे दोस्तों यह पूरी process आपको follow करनी है लेकिन मैं एक बार और आपको कहूं नॉमनी details तक जाने का रास्ता वह उपर की तीन चीजे हैं उन्हें जब आप पूरी तरीकी से solve कर देंगे और family details में status active लिखा आएगा पैंटिंग की जंगे जैसे ही एक जो है status active हो जाएगा दोस्तों आपको नॉमनी का detail का option open हो जाएगा और फिर easily आप एक एक चीजे पढ़कर क्योंकि सरकारी कर्मचारी को यह समय जो मिल रहा है वह easily इसको एक एक काम को पढ़कर भर सकते हैं जो कर्मचारी ऐसे हैं जो लोग टेक्निकल इतना sound नहीं है वह अपने family members है या staff में किसी को भी हमारे वीडियो को दिखा कर और भी सारी वीडियो इस सीरीज में बनाए गए हैं उन सभी को दिखा कर जो है help लेकर अपने अपने डेटा को जो है यहां पर फिल कर सकता है दोस्तों तो यह वीडियो था उन लोगों के कहने पर जिनको नॉमनी डिटे थैंक यू